भाईयों और बहनों, आपको याद होगा, लाल किले से मैंने कहा था, यही समय है, सही समय है, आजादी के बाद, आज भारत के पास इस्वर्निम कालखंड आया है, भारत के पास वो अवसर आया है, जब वो दस साल पहले की निराशा को छोड़ कर, अब पूरे आत्मविश्वाद से आगे बढ़ रहा है, आप याद कीजिए, 2014 से पहले देश में क्या बाते चल रही थी, क्या सुनाई दे रहा था, अख़बारों में क्या पढ़ने को मिलता था, तब पूरे देश में होने वाले, बड़े बड़े गोटालों की चर्चा ही रहती थी, तब आए दिन होने वाले, बम धमाकों की चर्चा होती थी, देश के लोग सोचते थे, कि हमारा क्या होगा, देश का क्या होगा, जैसे तैसे जीवन निकल जाए, जैसे तैसे नोकरी बच जाए, कॉंग्रेस के राजमें चारों तरफ तब यही माहोल था, और आज हम क्या बात कर रहे हैं, किस लक्ष की बात कर रहे हैं, आज हम विक्सित भारत की, विक्सित राजस्थान की बात कर रहे हैं, आज हम बड़े सपने देख रहे हैं, बड़े संकल पर ले रहे हैं, और उन्हें पाने के लिए तन मन से जुटे हैं, जब मैं विख्सित भारत की बात करता हूँ, तो ये केवल शब्द भर नहीं है, ये केवल भाव भर नहीं है, ये हर परिवार का जीवन सम्रुद्ध बनाने का अभ्यान है, ये गरीवी को जड़ से मिटाने का अभ्यान है, ये युवाओं के लिए अच्छे रोजगार बनाने का अभ्यान है, ये देश में आदूनिक सुविधाएं बनाने का अभ्यान है, मैं कल रात में ही विदेश यात्रा से लोटा हूँ, ये यी और कतर के बड़े-बड़े नेताओं से मेरी मिलाकात हुई है, आज वे भी भारत में हो रही प्रगति को लेकर चकित है, आज उनको भी भरोसा हो रहा है, कि भारत जैसा विशाल देश बड़े सपने देख सकता है, इतना ही नहीं उने पूरा भी कर सकता है,